हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे percentage से रिलेटेड कुछ डिफरेंट टाइप के प्रॉब्लम्स के बारे में। बच्चों यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन है, population of a village is five thousand and it increases at the rate of two percent every year. Find the population after two years. यानी यहाँ पर एक विलेज है और जिसकी Population कितनी है फाइव थाउजेंड और ये इंक्रीज हो जाती है पर ईयर कितनी टू परसेंट। अब हमें यहाँ पर बताना है कि जो Population है वो टू इयर्स के बाद में कितनी हो जाएगी। बच्चों लास्ट वीडियो में हम जान चुके हैं इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करना जिसमें हमें बतानी होती थी कोई भी फिगर आफ्टर वन ईयर। अब यदि वन ईयर की जगह हमें बतानी हो आफ्टर टू इयर्स या थ्री इयर्स, तो इस तरीके के क्वेश्चंस को हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे वो हम जानेंगे। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि सबसे पहले हम जो अपना मेथड है वही यहाँ पर रखेंगे कि सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रेजेंट में जो Population है विलेज की कितनी है। तो Population जो है यानी प्रेजेंट में जो, यानी इस समय जो Population है वो कितनी है विलेज की, तो प्रेजेंट Population है आपकी फाइव थाउजेंड। और यहाँ पर हम देखेंगे कि रेट ऑफ इंक्रीज कितना है, रेट percent यानी रेट ऑफ इंक्रीज कितना है हमारा फाइव टू percent. तो यहाँ पर हमने ये दोनों फिगर्स जो है यहाँ पर मेंशन कर लिए। या इसके बाद हम देखेंगे कि जो Population है हमें क्योंकि टू इयर्स के बाद निकालनी, यानी दो साल के बाद में क्या Population बनती है वो हमें दिखानी है। यानी उस समय जो Population थी वो फाइव थाउजेंड थी, टू परसेंट की रेट से बढ़ रही है और हमें बताना है कि टू इयर्स के बाद कितनी होगी। तो पहले हम देखेंगे वन ईयर के बाद कितनी होगी। तो हम यहाँ पर पहले फाइंड आउट करेंगे Population after one year, ठीक। तो आफ्टर वन ईयर यदि हम Population यानी फर्स्ट ईयर में जो Population है वो कितनी होनी चाहिए, लास्ट वीडियो में हम जान चुके हैं कि हम जो फिगर है वो यहाँ पर रखेंगे। इस समय जो फिगर है फाइव थाउजेंड है और वन ईयर के बाद में जो Population होगी वो कितनी इंक्रीज हो जाएगी, वो इंक्रीज हो जाएगी two percent two percent of five thousand, यानी जो फाइव थाउजेंड है इसका टू परसेंट बढ़ जाएगी। तो two percent of five thousand इसको हम इस तरीके से करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पर। तो सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, टू परसेंट यानी टू अपॉन हंड्रेड ऑफ यानी इन टू, और ये हुआ आपका फाइव थाउजेंड। ओके, यहाँ टू जीरो से आपने टू जीरो कैंसिल कर दिए और आपको क्या मिला वन हंड्रेड, यानी फिफ्टी इंटू टू आपने किया, आपको मिल गया वन हंड्रेड। अब ये जो प्लस वाला साइन था ये आपने यहाँ रखा और ये आपका जो फाइव थाउजेंड था वो फिगर आपने यहाँ लिख लिया। तो अब आप आसानी से कह सकते हैं कि इनको आप टोटल करने के बाद में आपको क्या मिलेगा फिफ्टी वन हंड्रेड, यानी जो वन ईयर के बाद में Population आपकी बनी वो कितनी बनी फिफ्टी वन हंड्रेड।
अब हमें क्या करना है, अब जो हमें सेकेंड ईयर की Population फाइंड आउट करनी है वो हम किस पर करेंगे, फाइव थाउजेंड पर नहीं करेंगे, क्योंकि अब वन ईयर के बाद में जो उस समय की वन ईयर के बाद की जो Population है वो कितनी हो जाएगी, फिफ्टी वन हंड्रेड। तो उस समय की जो प्रेजेंट Population होगी वन ईयर के बाद में वो कितनी होगी, फिफ्टी वन हंड्रेड। यानी प्रेजेंट Population क्या मानेंगे हम, after one year, after one year क्या हो जाएगी, फिफ्टी वन हंड्रेड। ओके, यहाँ फाइव थाउजेंड की जगह हम यूज़ करेंगे फिफ्टी वन हंड्रेड को, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा जो इंक्रीज रेट है वो होगा आपका टू percent. तो हम जो फाइंड आउट करेंगे population after two years, population after second year, in two year के बाद में जो Population होगी वो आप क्या किस तरीके से करेंगे, फिफ्टी वन हंड्रेड प्लस क्या करेंगे आप, यहाँ पर है two percent of fifty one hundred, यानी यहाँ पर आपने जब फर्स्ट ईयर का फाइंड आउट किया था तो आपने जो आपको फिगर दिया था फाइव थाउजेंड उसको यूज़ किया। अब जब आप सेकेंड ईयर का यूज़ करेंगे, सेकेंड ईयर का फाइंड आउट करना चाहते हैं Population, तो आप क्या यूज़ करेंगे, जो फर्स्ट ईयर के बाद में जो आपको फिगर मिली थी उसको यूज़ करेंगे और इसको क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, टू percent यानी टू अपॉन हंड्रेड ऑफ यानी into fifty one hundred, two zero से आपकी ये टू जीरोस कैंसिल और आपको इसकी जगह क्या मिलता है, फिफ्टी वन इंटू टू यानी वन जीरो टू, यानी वन हंड्रेड टू मिल जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये है आपका फिफ्टी वन हंड्रेड और ये प्लस, और इसकी जगह आपको मिला वन ज़ीरो टू। इसको आप ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद आपको क्या मिलता है, आपको मिलता है फाइव टू ज़ीरो टू, यानी आफ्टर टू इयर्स जो Population हो जाएगी विलेज की वो हो जाएगी five thousand two hundred two. बहुत आसानी से यदि आपको इसी तरीके से थ्री इयर्स की फाइंड आउट करनी है तब आप क्या करेंगे, ये जो टू ईयर के बाद में आपके पास फिगर आया उसको आप लेंगे present population after two year, यानी टू ईयर के बाद में जो Population है इस फिगर को लेंगे, इसका टू percent आप फाइंड आउट फाइंड आउट करेंगे। इसी तरीके से ये प्रोसेस चलती रहेगी। लेकिन यदि आप इस तरह के क्वेश्चंस को करना चाहते हैं सिंगल स्टेप में, यदि हमारे पास हो इसके लिए कोई ऐसा फार्मूला जिससे हम एक बार में ही टू इयर्स हो, थ्री इयर्स हो, फाइव इयर्स हो, टेन इयर्स हो, किसी कितने भी इयर्स का निकालना है, after two years, three years, कितने भी इयर्स के बाद निकालना, और यदि हमारे पास इसके लिए कोई फार्मूला हो तो बहुत अच्छा हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम यूज़ करेंगे एक फार्मूला।